Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। SAINIK SCHOOL TEACHER recruitment advertisement release हुई है और काफ़ी अलग अलग लोकेशन से मेरे पास फिलहाल जो है ना चार या पांच अलग अलग लोकेशन की वैकेंसीज हैं। इस वीडियो में एक लोकेशन की वैकेंसीज कवर कर देते हैं। टीचिंग स्टाफ भी आ, की भी रिक्वायरमेंट है और नॉन टीचिंग पोस्ट भी है कुछ। सैनिक स्कूल एक रेसिडेंशियल आवासीय विद्यालय है, इसलिए जो स्टाफ मेंबर्स ज्वाइन करते हैं उनको free of cost accommodation provide की जाती है। अगर विद फैमिली रहना चाहते हैं तो वैसे भी प्रोविज़न रहता है और अगर बैचलर हैं तो वो भी अवेलेबल कराया जाता है, उसके लिए भी एकोमोडेशन। जो भी स्टाफ मेंबर ज्वाइन करते हैं उनके लिए ऑल टाइम मील्स फ्री होते हैं, tea coffee everything free of cost available कराए जाते हैं स्कूल का जो मेस होता है उसमें ही। अप्लाई फ्रॉम ऑल स्टेट, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होती है, सभी स्टेट के कैंडिडेट अगर इंटरेस्टेड है, एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है ना इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग जो है वो मैंने थंबनेल पर आपको दिखाया, काफ़ी अच्छी बिल्डिंग है इसकी। और इसकी जो डिटेल है कि कहाँ से नोटिफिकेशन आई हुई है, क्या क्या पोस्ट है, किस कैटेगरी के लिए रिजर्व है अगर, तो वो भी आपको बता दूंगी कि इस कैटेगरी के लिए रिजर्व है तो सभी अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। Application fees, how to apply, ये सारी इन्फॉर्मेशन आगे आपको वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको download application format, Sainik school में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके भेजना होता है, फोटोकॉपीज वगैरह अटैच करके, तो ये फॉर्म मिलेगा आपको और डिटेल्ड वैकेंसी नोटिस मिलेगी जिसमें कि इन, सारी इन्फॉर्मेशन रहेगी, how to apply, qualification, और ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है। तो तीन जो है ना एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड तीन पीडीएफ अलग अलग आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेंगे। तो सबसे पहले कवर कर लेते हैं, यहाँ पर रिटन टेस्ट होता है और इसके बाद प्रॉपर इंटरव्यू होगा, डेमो क्लास होता है और फिर फाइनल सिलेक्शन होती है। इसमें एक कॉन्ट्रैक्ट पर भी अगर आप काम कर लेते हैं तो बाद में आपको बेनिफिट मिलता है, क्योंकि जब परमानेंट वैकेंसीज आती हैं तो जिन्होंने ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट पे काम किया है उनको उनकी सिलेक्शन होती है। हालांकि परमानेंट जब वैकेंसीज आएंगी तो फिर से आपको वही recruitment प्रोसेस होगा, एग्जाम होगा वगैरह, लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट पर काम किया हुआ है तो उन्हीं कैंडिडेट को प्रेफरेंस देते हैं जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट पर काम किया हुआ है। तो यहाँ पर संविदा पर भी आपको काम करने का अगर मौका मिलता है तो ज़रूर करें। सैनिक स्कूल हालांकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत नहीं आता है, लेकिन ये प्रॉपर जो है ना, अगर परमानेंट जब भी वैकेंसीज आती हैं तो प्रॉपर गवर्नमेंट जॉब के जैसा ही रहता है, सारी आपको सुविधा मिलेगी, सारे डियरनेस अलाउंस सब कुछ मिलता है यहाँ पे, जॉब सिक्योरिटी जब परमानेंट आते हैं तब। फिलहाल कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसीज हैं, इतनी सारी वैकेंसीज हैं, डिटेल्स कवर करेंगे। पहले कहाँ से आए वो देख लेते हैं। सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल haryana से वैकेंसीज आई हुई हैं। Detailed vacancy notice, applications are invited for the following vacancies on contract basis at Sainik School Kunjpura.
Karnal, Haryana में है ये। TGT इंग्लिश लीव वैकेंसी है थर्टी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट एससी ओबीसी जब भी यहाँ पे एसटी ऐसे लिखा है मतलब ये रिजर्व कैटेगरी के लिए सभी अप्लाई नहीं कर सकते। जो भी कैटेगरी मेंशन किया हुआ उसी कैटेगरी के कैंडिडेट इसमें एप्लीकेशन करेंगे। Forty five thousand rupees per month fix है। आर्ट मास्टर ओबीसी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, सभी अप्लाई नहीं कर सकते। TGT जनरल साइंस अनरिजर्व लिखा है, सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं किसी भी कैटेगरी के। TGT मैथ्स के लिए अनरिजर्व पीटीआई कम मेट्रॉन में फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। काउंसलर में ओबीसी लिखा है मतलब ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। Horse riding instructor unreserved ward boys है एससी एक ओबीसी एक एंड अनरिजर्व वन तो अनरिजर्व में किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मेस मैनेजर के लिए है अनरिजर्व मतलब फिफ्टी ईयर्स तक के कैंडिडेट। नॉन टीचिंग में fifty years upper age limit है तो वो अच्छा है। Nursing system band master doctor तो मैं ना नॉन टीचिंग के लिए अलग से एक वीडियो बना दूँगी। फिलहाल देख लेते हैं कि क्या मांग रहे हैं। TGT इंग्लिश की वैकेंसी के लिए graduate in concern subject with fifty percent या अबव मार्क्स के साथ में ग्रेजुएशन होना चाहिए सी टेट या फिर एस्टेट होना चाहिए। अगर haryana से तो haryana टेट या फिर सी टेट पेपर टू होना चाहिए बीएड होना चाहिए। डिजायरेबल वाली चीज़ देखने की ज़रूरत नहीं होती और डिजायरेबल मतलब है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। आर्ट मास्टर के लिए graduate degree fine art drawing painting वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और या फिर पाँच साल का डिप्लोमा है फाइन आर्ट पेंटिंग या ड्राइंग एंड पेंटिंग में तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। सभी पोस्ट में फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं रहता है। TGT जनरल साइंस की क्या रिक्वायरमेंट है देखते हैं। अनरिजर्व है तो किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Bachelor degree in general science with at least fifty percent और above marks subject combination chemistry botany zoology से अगर आपका ग्रेजुएशन है। बीएड है सीटेट पेपर टू या फिर एस्टेट haryana टेट पेपर टू है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। TGT मैथमेटिक्स के लिए ग्रेजुएशन 50 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ मैथ्स में, जिसमें कि physics, chemistry, electronics, computer science, statistics का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, बीएड होना चाहिए, सीटेट पेपर टू या फिर Haryana TET paper two. PTI cum matron के लिए इन, अब ये जो है ना नॉन टीचिंग पोस्ट है, नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए मैं काउंसलर का देख लेते हैं। ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट इन साइकोलॉजी और post graduate in child development और ग्रेजुएट और post graduate with diploma in career guidance and counselling वाले अप्लाई कर सकते हैं। पचास साल तक के कैंडिडेट। नॉन टीचिंग जो पोस्ट है उनके अलग से वीडियो मैं बना देती हूँ। चलिए अभी देख लेते हैं कि फ़ी कितनी है, लास्ट डेट क्या है। Desirous candidate should apply on the prescribed proforma available on website. जैसे मैंने वीडियो शुरू किया था, मैंने आपको शुरू में ही दिखाया है, फॉर्म यहाँ पर है, तो मैं फिर आपने अगर वो पार्ट स्किप कर दिया, आप आगे बढ़ गए तो वीडियो को ज़रा बैक करें, देखें मैंने आपको दिखाया कि फॉर्म है। फिर से एंड में भी बता देती हूँ फॉर्म कहाँ मिलेगा। सबसे पहले तो आप फॉर्म डाउनलोड करेंगे। फॉर्म डाउनलोड करके जितनी भी टेंथ ऑनवर्ड्स, दसवीं से लेके अभी तक के जितने पासिंग सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है, उन सब के आप फोटोकॉपीज लेंगे और उसके बाद जो है ना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ उस पर पेस्ट करेंगे। नॉन रिफंडेबल फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा in favour of principal Sainik school Kunjpura Karnal, payable at Karnal by twenty eighth May two thousand twenty four. ये सब आपको भेज देना है।
एक एनवेलप में आप रखेंगे ये सारी चीज़ें और भेज देंगे। आपने डिमांड ड्राफ्ट दिया है वो नॉन रिफंडेबल होगा। ऐसा भी होता है कई बार कि आपकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं हुई, तो अगर आपकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं होगी तो ये पैसे बर्बाद जाएंगे, आपकी सिलेक्शन नहीं होती है तो भी पैसे वेस्ट होंगे। तो ये आप दिमाग में रख के अगर अप्लाई करना चाहते हैं कि हाँ ये पाँच सौ रुपये जा सकते हैं वेस्ट, तभी आप अप्लाई करें। लिस्ट ऑफ शॉर्ट लिस्टेड क्या, और दूसरी चीज़ ये कि कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसी है, परमानेंट नहीं है। कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसीज को कभी भी परमानेंट नहीं किया जाता है। हाँ, परमानेंट वैकेंसीज आएंगी तो फिर से recruitment प्रोसेस होगा, कंप्लीट प्रोसेस फिर से रिपीट होगा और तब आपके एक्सपीरियंस को काउंट करेंगे, वहाँ आपको बेनिफिट मिलेगा। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट वाली वैकेंसीज परमानेंट नहीं की जाती हैं। तो ये हो गया क्लियर। अभी देख लें इसमें क्या है, बस हो गया। तो 20 मई लास्ट डेट है, 20 मई 2024 तक पहुंच जाना चाहिए। चलिए ऑफिशियल वेबसाइट विजिट कर लेते हैं। ये शॉर्ट नोटिस है और वन पेज का नोटिस इसमें सिर्फ जो है ना, और एप्लीकेशन फॉर्म है ये। अभी मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलती हूँ। तो सबसे पहले होम पेज पे चलते हैं। जैसे आप होम पेज पे आएंगे, सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आ गए, होम पेज पे आ गए। अब आपको ये एडवर्टीजमेंट कहाँ स्क्रॉल डाउन करते जाएं, यहाँ देखिए रिसेंट अनाउंसमेंट आपको नजर आएगा लेफ्ट साइड में। लेफ्ट साइड में रिसेंट अनाउंसमेंट नजर आएगा और उसमें बहुत तेजी से भागता हुआ जा रहा है वैकेंसीज 2024। ये देखिए फिर से आएगा वैकेंसीज अप्रैल 2024। इस पर क्लिक कर देंगे तो आपको फॉर्म मिल जाएगा, आपको शॉर्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगी, आपको डिटेल नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ऐसे ये वाली पेज जो है ना ओपन हो जाएगी। वैकेंसी नोटिस ये पेज ओपन हो जाएगी। इसमें नीचे देखेंगे आप तो download application form, vacancy notice with complete detail and vacancy notice, ये तीनों आपको मिल जाएंगे। तो फिर से आपको बता दूं, वेबसाइट पे जाना है, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और थोड़ा सा नीचे आप देखेंगे रिसेंट अनाउंसमेंट में, तो यहीं पर आपको वैकेंसी वाली पेज मिलने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक कर लें, लिंक आपको मिल जाएगी। SAINIK SCHOOL Kunjpura Karnal, first five SAINIK SCHOOL जो खुले थे अपने देश में, सबसे पहले जो पांच सैनिक स्कूल खुले थे उनमें से ये एक है।